तो आज मैं आप लोगों कुछ ऐसा दिखाने वाला हूं जो आज तक इंडियन यूट्यूब पे ना कभी दिखा था ना इसके बात कभी दिखेगा तो आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि airport पे किस तरीके से custom auction होता है कौन से चीज़े आपको airport auction में मिल सकती है किस तरीके से आप मेरी वीडियो को देखने के बाद सारी तीज़े आपको पता लगने वाली है तो इस वीडियो में लास्ट तक जरूरू बने रहेगा तो आज मुझे आप लोगो को वीडियो दिखाने वाला हूँ यह है custom auction का जो कि airport में हुआ था अभी दो दिन पहले मैं वहाँ गया था मैंने complete detail में वीडियो बनाई है तो कौन-कौन से चीज़े आपको airport auction में मिलने वाली है कौन-कौन से चीज़े आपको airport auction में मिलती है किस तरीके से बोली लगती है सारे चीज़े आप लोगो को बताने वाला हूँ इससे पहले मैं जो चैनल पर वीडियो लिके आया था वो सारी container auction के था container auction में कहीं न कहीं जो होता है वो large quantity में आपका माल आता है तो उसमें एक सबसे बड़े difficult चीज़ ये होती है कि उसमें जो माल का valuation होता है तो वहाँ पर जो बड़े-बड़े खिलाडी है वही लोग mostly container auction में पार्ट लेते हैं बट airport auction किस तरीके से different है container auction से ये सारी चीज़े मैं आपको बताऊँगा तो वीडियो में लास तक बने रहेएगा मैं आप लोग को सीधा उस वीडियो पे लेकर चलता हूँ जो मैंने record किया था और sound का थोड़ा सा issue रहेगा उस वीडियो में क्योंकि आप लोग को पता ही कि airport के अंदर ये सारी filming वगड़ा allowed नहीं है तो मैंने किसी तरह ये वीडियो बनाया था और आप लोग को दिखाने वाला हूँ जिससे कि आप लोग को एक idea होने वाला है कि airport पे कौन से चीज़े मिलती है तो सीधा आप लोग को मैं अपने computer screen बलेकर चलता हूँ कि किस तरीके की चीज़े वहाँ पे आई वी थी किस तरीके की चीज़े आप लोग को airport auction मिल सकती है आने वाले future auctions में भी तो ये जो आप लोग screen पर देख रहे हैं ये है आपका एक boss का sound link का वो है क्या कहते है Bluetooth speaker ये है आपका एक networking यानि server का जो box होता है na server और wifi router वगरा को जो industrial box होते है server networking equipment में आता है ये सारी चीज़े आप लोगों को कहते है airport वाले auction में electronic items laptop और दूसरे तरह के electronic items जादा मिल सकते है क्योंकि इन सारी चीज़ों के import पे इंडिया में बहुत सारी restrictions है बहुत सारी compliance है तो इसलिए जो है न ये सारी जो electronic item है networking equipment है cameras है अपके laptops है फिर iPads है आईफोन है ये सारी चीज़े जादा अटकते हैं क्योंकि लोग वाग बिना सोचे समझें चीज़ों को import कर लेते हैं फिर वो कई बारी अटक जाती कई बारी वो बाहर से illegal तरीके से अपने साथ लाने की कुशिश करती हैं तब भी चीज़ा टकती है तो baggage वाले चीज़े भी यहाँ पर आती है ये जो screen पर दिख रहा है ये आपका motor है इसके आगे भी बहुत सारी साई साई चीज़े हैं आप लोग बने रही हैं आप लोगों करी साई बहुत सारी चीज़े दिखाने वाला हूँ कि क्या चीज़ें आपको मिल सकती है क्या कहते हैं airport के auction में तो ये सारी चीज़ें हैं आप लोगों को दिखती रहेंगे मैं आप लोगों को बताता रहूँगा ये आप लोग देख रहे हैं ये एक इंडस्ट्री लेवल का इनिफ्रारेट कैमरा ये कैमरा का पूरा सेट था ये CP-plus का कैमरा था CP-plus वैसी अच्छा ब्रैंड है तो उस ब्रैंड का कैमरा था ओविसली CP-plus ने खुद इंपोर्ट ने किया हुआ ये किसी ओन ने CP-plus का इंपोर्ट करने की कोशिश की होगा इसको लग रहा होगी चायना में बहुत सस्ता मिल रहा है वहाँ से इंपोर्ट कर लेता हूँ तो वहाँ से आप किसी भी ब्रैंड का जो अल्रेडी इंडिया में प्रेजन है उसका चीज वैसे भी इंपोर्ट करते हैं चोटा से चोटा तब भी उस चीज में आप लोगो को एक तो IPR लग जाता है यानि इंट्रलेक्ट्र प्रपर्टी राइट प्लस इन पर्टिकुलर अगर आप किसी यह एक ब्लूटूथ स्पीकर है अन्ब्रैंडड है ब्लूटूथ स्पीकर में भी आपको डब्लूपीसी की रिक्वायर्मेंट होती है तो अविसली बंदे के बाद डब्लूपीसी नहीं रहा होगा उसने इंपोर्ट कर लिया होगा फिर चीज़ा ठकी वो प्रोड्यूश नहीं कर बाया वो फिर आउक्शन में आ गई और कैमराज और आपके दूसरे तरह के यह एक दूसरा अनब्रैंडेड क्या करते हैं डीजे सिस्टम टाइप होता है पूरा का पूरा लोग वाग चाहिने से इंपोर्ट कर लेते हैं सोचते हैं और वहां तो बहुत सस्ता मिलना इतनी चुको लिटिका मिल रहा है बट उनको पता नहीं कि इंडिया में अगर वो इंपोर्ट करते हैं तो इसमें WPC, BIS तरह के कई तरह के रिक्वार्मेंट होती है फिर वो चीज नहीं दे पाते हैं वा लोग तो इस चीज फिल आक्शन में आती है यह देखिए एक एक यह एंकर का वो था एंकर एक इतना अच्छा ब्रैंड है लोग भग टीपी लिंक एंकर का यह चीज लोगों ने पर्सनल यूज के लिए मंगवा लेते हैं इतने सारे आइटम एक यह देखिए यह कीबोर्ड है आपका कितना बढ़िया कीबोर्ड है कितना पतला है एंकर कंपनी है यह अल्रड़ी इंडिया में प्रेजंट है तो इसके लिए चाहिए प्लस अगर आप किसी अनब्रैंडड़ मंगवाते है तब यह देखिए यह एक वो जो आपका यह देखिए यह जो आइटम है यह बहुत बड़ी आइटम है इसको मैं भी दिखाऊंगा आप लोगो को कि क्या चीज़ थी वो यह देखिए यह जो आप देख रहे हैं यह बैगेज का इटम है किसी ने ओविसली कोई बहार से यहां इंडिया में शिफ्ट वाओगा तो बैगेज का समान लेके आने की कुशिश की होगी फिर इसमें कुछ ऐसी चीज निकल गई या उसने क्लेम नहीं किया ज़रूत नही बैल्ट वगे रहा थे काफी सारे यह चीज आई वी थी आपकी यह देखिए कुछ इस तरीके से यह आपको आउक्शन में दिखेगा इतने सारे डबे यह टेबल लगी होती है यहां पे वह मैक बुक भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ थोड़ी देर में तो मेरे साथ ला कि आपको तो आप लोग देखि सकते हैं कि इयर्पर आउक्शन में आप लोगो कितने काम की चीज आपको आपको दिखाने और ऑक्षान के और लिए अगले आने वाले और आउक्शन में आपका इस तरीके सा पार्ट ले सकते हैं airport auction और container auction में यही फर्क होता है airport auction में जो होता है वो personal level की चीज़ा कई बारी जादा होती है जैसे कि bags वगेरा होगे जो कि एक बंदा अगर bidding करता है अगर normal business भी छोटा मोटा business भी करता है तो उसको लेके वो आगे बेच सकता है या तो नहीं भी बेच सकता है इस डर के डर से कि पता नहीं उसमें नुकसान ना होजा और obviously उसमें नुकसान होता भी है कई सारे लोग जल्दी से पैसा कमाने के चक्कर में सोचते हैं कि बहुत सस्ते में माल उठाऊंगा फिर बेच दूँगा पढ़ा के आपको iphone के सामने सामनी की चीज़ दीिखनें अपको आपको सब्सक्राइब करने नुकसान नुकसान ना होता प्रितल के बिगवा होता है अगर उसको मुल्य ओसके या कैपक लिए अपने पर लिए शाहता है एक लॉट के अंदर है लॉट नमबर 142 वहां पर लिखा हुआ है तो ऐसी इस तरी की बहुत सारी चीज़ है आपको एरपोट आक्षन में मिलेंगी मैं आप लोगों को दिखाता रहूंगा जैसे चीज़ आते रहेंगी स्क्रीन पर तो आप 15 साथ लास तक बने रही है मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि क्या किसी दे एक प्रॉस्थिटिक सा जो लोगों के टांग वंग में चोट लग जाती है तो उसको पहनते ना यह वो चीज़ है तो यह देखें यह एक Bluetooth स्पीकर है मीवी कंपनी का था शायत आइगेस किसी ऐसी कंपनी का था यह Bluetooth स्पीकर है तो यह भी एक लॉट में था इसको आप कहते हैं बोली लगा के परसनल यूज के लिए भी खरीच सकते हैं इस चीज़ को तो एरपोर्ट को ऑक्शन कहीं ना कही अगर आप चाहते हैं यह भी एक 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 पेंसिव है आप लोगों को देखी रहा है तो एसी चीज़ें आपको एरपोर्ट ऑक्शन में मिलती रहती हैं और आपको एक परसनल यूज में भी ला सकते हैं तो यह आपका वाकी-टॉकी सेट है जो वाकी-टॉकी के काम आता ह है सेक्यूरिटी में यह वाकी-टॉकी का सेट था पूरा-पूरा दुभी है यह बहुत काम की चीज़े है यह भी ब्लूटूथ का हेट सेट है शॉल्डर में पहन के फिर वो शॉल्डर से लेके आके लगाते हैं यह कुछ जर्सी जाइवी थी पहनने के लिए कपड़े जर्सी कहते हैं इसको पहन के बास्केटबल वगएरा खेलते हैं तो वो चीज़ आई भी थी यह मुझे निए पता किस चीज के लिए रुकी है शायद किसी ने क्लेम नहीं किया हो तो इस वाई से रुक गई होगी यह कुछ क्या कहते हैं इसको क्या क स्वगेरा थे कपका सेट ऐसे बहुत सारी पर्सनल लेवल की चीज़ें आपको एर्पॉट ऑक्शन में आप लोग मानेंगे नहीं कि एर्पॉट ऑक्शन में कहीं सारे यंग लड़के लड़कियां तक आती हैं मैं आप लोगों को आगे वीडियो में दिखाऊंगा अगर इसकांट कि आपको मिल जाएगा वो चीज जो चीज ना कहीं आपको 10-15-20-20-वार पर मिल जाए तो क्या खराब उसमें तो इस तरीके के देखिए कि इतने सारे लूग आये में आप लोगो को दिख रहा है कि कितने सारे लोग आये में सारी चीज़ा खोल खोल को देख रहे पूरी की पूरी लिस्ट लेके जाते हैं, और लोग टिक कर लेते हैं कि यह आईटम अच्छा, यह आईटम बुरा है, यह आईटम में हम बोली लगाएंगे, तो वो लोगवक जाधा तर अपना लिस्ट लेके carry करते हैं यह देखे लिस्ट रख दिया बंदे ने इस तरह की लिस्ट होती है सबके बास यह Honda Aero Bike है जो मैं आप लोगों को पिछले वाले डीटेल वीडियो में भी दिखाये था यह जो Cruiser Bike होती है ना पूरी की पूरी 200-200% की इसमें duty होती है अगर आप इंपोर्ट करते हैं खुझ से तो और कई बारी लोगों आप खुझ से इंपोर्ट कर ले थे क्योंकि बाहर देश में सस्ती होती है बड़ इसको आप इंपोर्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि Honda का presence already इंडिया में है तो मेबी उसी चीज वैसी intellectual property राइडिया किसे और चीज के वैसे ये चीज अटक गई होगी फिर ये custom auction में आगए ये सारी detail मैंने आप लोगो पुरानी वाली वीडियो में बता रखा उस वीडियो में जाके आप लोग देख सकते हैं चीजों के बारे में अच्छा मैं एक काम करता हूँ क्योंकि ये मैंने एरपोर्ट आक्शन का वीडियो पहली बार ही बनाया है तो मेरे पर जतनी रॉफट है जना मैं सारी की सारी डाल दूंगा और जहां-जहां पर आप लोगो मेरी शकल दिखते रहेगी वहां-वहां पर मैं चीजों को बताता रहूंगा बाकी आप चाहे तो इसको कट फॉरवर्ड करकर करके देख सकते हैं यूंकि मैंने चाहता है कि कुछ भी मिस करें देखे ये जूते भी आ रखें तो बहुत सारे चीज़ थी और ये यूट्यूब इंडिया में इंडिया के कैसे भी यूट होगा कस्टम आउक्शन का जो कि एरपोर्ट में होता है तो मैं चाहता हूँ कि आप सारी चीज़े देखे और आप चाहे तो इसको फॉरवर्ड करके देख सकते हैं बाकी बीच बीच में जो जो चीज़े जरूरी होंगी वो चीज़े मैं आप लोग को बताता रहूंगा त तो आप लोग चाहे तो पूरा देखे चाहे तो फॉरवर्ड करके देखे यह कुछ जूते आएवे थे लेदर शूस तो यह भी आप लोग को मिल सकती हैं यह मेरे से कई लोग यह पूछते हैं कि हमारा चोटा बिजनस है हम इतना जादा इंवेस्मेंट नहीं कर सकते हैं ज यह जो अब आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह एक असूस का मीनी पीसी था मीनी पीसी मतलब वहीं सीप्यू था असूस का देखे यह सारी चीज़ जो ना यह लग्ट्रॉनिक आइटेम्स आप लोगो एर्पोर्ट आॉक्शन में बहुत ज्यादा मिल सकती हैं परस्नल यू आप लोगों के लिए बिल्कुल पर्फेक्ट रहता है देखें यह फिर से वही बोस के स्पीकर्स हैं ब्लुटूथ स्पीकर्स वगेरा इन सारी चीज़ों में कंप्लाइंस होता है इंडिया में इस टाइम पर इंपोर्ट में बहुत जादा कंप्लाइंस होता है लोग इसी तरीके से एरपोट ऑक्ष्षण में आप लोगों को बहुत ही अच्छी चाम की चीज चोटी मोटी आइटम चोटे जोटे वेल्यू वाले आइटम समिल सकती है तो अगर आप लोग साथे हैं कि एरपोट ऑक्षण में पार्ट लेना आने वाले एरपोट ऑक्षण में पाट लेना तो आप नीचे दिए गई नमबर पे call कर सकते हैं हमसे बात कर सकते हैं यह सारा पर सीजर काम प्रफिन करता है किस थरीके से में तो यह देखिए यह फिर से वही walkie talkie है इस तरह की walkie talkie electronic items आपको भतेर मिलेंगी एरपोर्ट auction में walkie talkie bluetooth speakers led modules led lights screen bluetooth headsets तुनिया भर की जो तो वसके चीजान सकते हैं आपके काम में आ सकती है उस सारी चीजान आप यहां पर इसके के लिए कस्टम क्रिच से खरीच जो तो आप सब चुम्नपपल पिसरा नफ में भी में इँ प्सक्राश। तो यह देखिए यह होंडा वाली बाई के होंडा शैडो एरो करके यह बाईक है इसकी MRP मैंने जितनी रिसर्च करी थे उसके साब से थी 15-16 लाख और पे की MRP थी इसकी इसमें इन्होंने मेंचन किया हो था है इसका जो इंजन ऑईल का वह जगा है ना उसमें थोड़ी से ब्लीकेज है तो बहुत मेजर कोई प्राब बंदा आप देख रहे हैं यह बंदा भी काफी इसमें इंटरस ले रहा था तो होफ़ली इस बंदे ने भी इसमें बोली लगाई होगी आप सोचिए 15-20 लाख रुपे की बाई के अगर आपको यह एक डिर 2-3 लाख रुपे मिल जाती तो आपका कितना फायदा है तो इस त तरह की आइटम आप चाहें तो बिडिंग करके खरीच सकते हैं फ्यूचर में आने वाले आउक्शन में तो देखें कितनी सुन्दर बाईक है और कितनी मस बाईक है क्रूजर काफी बड़ी बाईक थी यह जो क्रूजर बाईक से होती है बड़ी-बड़ी हाली डैसी बोली लगाने वाले हैं तो यह देखें यह जो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हो ना यह एक एपल का सीप्यों यह आईगेस 2015-16 में डिसकंटीनु कर दिया था यह एपल का स्पेसिफिक एडिटिंग के लिए उन्होंने जैसे कि अभी वह बड़ा वाला उसका एपल का स इसको जो स्टैंट पर खड़ा होता है यह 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 एक्चुली वह चीज थी एक टाइम पर उसकी जगा पर तो यह कितनी बढ़िया चीज आप देखें अगर आई इसको आप खरीद देदा था आज भी कितनी वेल्यू होने वाली इस चीज की एपल का था यह 2015-16 में उन्हों को लास तक देखता रही है तो आप लोगों को एक वाइट प्रस्पेक्टिव से दिखाने की कोशिश करता हूं कि किस तरीके से साइधी चीज़े होती है एरपोर्ट कस्टम आउक्शन में देखी है वहाँ पीछे एक अंटी भी खड़िया जैसे कि मैं आप लोगों को बता कुछ किसी तरह का मैंनिंग वगरा में यूज करते ना कुछ मेंजर वगरा करने के लिए वह इसा कुछ एक इंडस्ट्रियल मेजरिंग एक्विपमेंट था तो इसके भी काम की चीज़े वह ओफ़ली बोली लगाएगा और लेकर जाएगा नहीं बोली लगाएगा तो नेक किसी तरीकी क्यों चीज़ें आप लोगो कॉस्टोम उप्सकुम पाई वह थाए अपये मैस तर chicken का माई मैNT इच बप्लिय को मैं भी प्रियो को में पábका। और इसकी मैंने MRPP देखे थी अराउंड एक लाग से जार रुपर कि इसकी MRP MRP थी तो सोचिए कि कितनी महेंगी चीज़े और इक इतने में निकलने वाली है तो आप लोगों को एक अंदादा होने वाला है कि क्या चीज है इस तरीकी की चीज़े आपको एरपोट आक्शनर मि प्लूटूथ के आगे हैं रिमार्क्स में WP से लिखा हुआ था स्पीकर के आगे हैं वह पता नहीं क्यों लिखा हुआ है जो खरी देगा एक पीस वह WP से थोड़ी प्रोट्यूस करेगा इसके लिए इस तरीके से एरपोट आक्शन में चीज़ा डिस्पले पर रखी रहत हैं जिसको जो भी डबा खोलना है वो डबा खोलके देख सकता हर जगपे वहां पे गार्ड खड़े रहते हैं तो वह आप बोलेंगे तो उनको खोलके वह दिखा देंगे चाहिए तो आप खुद भी खोलके देख सकते हैं यह प्रॉपर व्यू आपको मिल रहा है एरपोर् तो अभी वहाँ पर पैकर खड़े रहते हैं वह भी उसको आपको खोल के दिखा देंगे उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है तो इस तरीके से सारी चीज़े वहाँ पर डिस्प्लेय पर रहती है आप लोग देखी रहे हैं स्क्रीन पर कि बिल्कुल प्रपर तरीके से ल प्राइम कंडिशन आपने के लिए प्राइं कंडिशन में आपका MacBook Pro जो मैं भी हाथ में उठाऊंगा मैं उनको बोल रहा था अंकल को या वीडियो बना दो छोटी सी यह MacBook Pro था 2015 का model था यह i5 model था जहां तक मेरे को पता है मैंने थूरी रिसर्च करी थी इसके उपर अच्छी कंडिशन में था एक दो डेंट था MacBook Pro में उपर बॉड़ी में बट आपका जो MacBook Air था वह एकदम फ्रेश कंडिशन में था यह MacBook Air उसके साइड में दो आइपाट पड़े हुए तो MacBook Air तो बिल्कुल अच्छी कंडिशन में था यह आपका जो iPad था यह भी बिल्कुल mint कंडिशन में एकदम प्राइ देखने वाला है यह दिखिए कि यह मेरे को DSLR का गिंबल मिला था हूँ आप पर यह Moza Air Cross 2 या Moza Air 2 करकर 2000 Moza Air 2 है यह 2020 का ही मॉडल है यह बिल्कुल fresh था एकदम new था कोई प्राब्लम ने थी इसमें तो जिसकी भी काम की चीज है मेरे ख्याल दोचार यंग यंग लड़के आ देखाता हूँ अभी यह जो देख रहे ना इभी मैं जिसको उठा के आप लोगों को दिखाने वाला हूँ यह एक 3D प्रिंटर था जी हाँ यह एक 3D प्रिंटर था वह जो आप लोगों देखते ने कि एक फिजिकल आइटम बनाते हैं 3D प्रिंटर से जो layer by layer बनाता है ची अच्छे कंडिशन में एक दम न्यू था कोई बिलकुल भी न्यू था कोई एक डेंट नहीं कोई एक कुछ नहीं बिलकुल डबा खुला भी नहीं था मैंने जाकर खुलाया था क्योंकि मुझे पता था कि यह क्या चीज है तो यह देखिए अप किस तरीकी के आइटम आपक नहीं करना चाता है तो कंटेनर में आयवे बहुत सारा माल को एक साथ करिद के बाद में बेचना नहीं चाहता जो चाहता है कि अपने परसनल यूज के लिए में आउक्शन से बोल जागा के चीज़ों को खड़ी दू तो वह एरपोट ऑक्शन में पार्ट ले सकता है और आ आपका नुकसान ना हो और आप एक अच्छे ऑक्शनर बन सकें तो यह था एक डली क्या कहते हैं आई-जाई एरपोर्ट का ऑक्शन कस्टम ऑक्शन जो की यूट्यूब में पहली बारी शायद मैंने ही डाला है तो मैंने कोई भी वीडियो एडिट नहीं करी जादा इसमें एडिटिंग नहीं करें आप लोगों को रॉफ दिखाने की कोशिश करें कि किस तरीके से वह पर चीजे होती है तो अगर आप लोग आप लोग अशी चैनल पर अब तक बने हुए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजे और चैनल पर पर सब्सक्राइब कर दीजे क्यूकि कि उस चैनल पर, मैं इस तरह या कैए घएा कस्टम लिलेटर एक्सपोर्ट रिलेतट टेट सरा आप जवीडियो जा और जाता रहता मैं तो मिलते हैं किसी और कस्टम में या इंक्सपोर्ट इट लेटर वीडियो में तो तब तक के लिए थैंक्इू सो मच अब तक वीडिय ये रहने क्ली